Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाए जा रहे हैं panchratna khichdi. ये khichdi हम 5 दालों से बनाएंगे और साथ ही साथ हम इसमें 5 सब्जियां यूज़ करेंगे। चलिए देख लेते हैं यह panchratna khichdi कैसे बनाएं। सबसे पहले हमने लिया है 4 बड़े चम्मच या 1/4 कप मसूर की दाल, 1 टेबलस्पून चना का दाल, 2 टेबलस्पून मूंग की दाल, 1 टेबलस्पून उड़द की दाल और 1 टेबलस्पून काली उड़द की दाल। अब हमने लिया है 1 कप बासमती चावल। ज़्यादातर लोग बासमती चावल से khichdi नहीं बनाते हैं, पर बासमती चावल से khichdi बहुत अच्छी बनती है। यहाँ पर मैंने 5 सब्जियाँ भी ली है। मैंने यूज़ किया है 1 मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर, 1 मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज, 1 कटा हुआ गाजर, थोड़ी सी कटी हुई बीन और थोड़ा सा कटा हुआ लौकी। आप इसमें आलू भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इन सारी दालों को मिक्स करना है, तो मैं एक एक करके इन सब दाल को एक बाउल में मिक्स कर दूँगी। इन सारी दालों को मैंने एक बाउल में डाल लिया है। अब हम इसे एक चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे। दाल और चावल का हमें सेम ही क्वांटिटी लेना है, यानी कि दोनों 1 कप लेना है। 4 से 5 लोगों के लिए इतनी क्वांटिटी काफ़ी है। एक बाउल में मैं ये चावल और दाल मिक्स कर दूंगी और फिर हम इन दोनों को धोएंगे। सबसे पहले मैं इसे एक चम्मच से मिला रही हूँ और फिर हम इसे धो लेंगे। मैंने इन दाल चावल को धो लिया है, तो इसमें 1 कप पानी डालेंगे और 5 मिनट तक इसे सोख होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारे दाल चावल सोख हो रहे हैं तब तक हम सब्जियां फ्राई कर लेते हैं। एक कुकर में मैंने तेल लिया है और उसमें डालेंगे 1 टीस्पून जीरा, 2 तेज़पत्ते, 1 टीस्पून गार्लिक और 1 टीस्पून कटी हुई मिर्च। इन सबको हम चटकने देंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे ये कटी हुई प्याज। प्याज को हमें सौटे करना है और कलर चेंज होने तक इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है। प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो चुका है, तो इसमें डाल देंगे ये कटी हुई बीन, कटी हुई गाजर और ये कटा हुआ लौकी। हमें इसे थोड़ी देर तक भून लेना है। अब हम इसमें डालेंगे ये कटी हुई टमाटर। इसे भी हम थोड़ी देर तक भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। मैंने यूज़ किया है 2 टीस्पून या 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर। फिर हम डालेंगे 1 टीस्पून धनिया पाउडर और 1 टीस्पून जीरा पाउडर। इन तीनों मसालों को हमें इसमें अच्छे से मिलाना है। ये हमारे चावल और दाल का मिक्सचर भी सोख होकर रेडी है, तो हम इसमें ये डाल देते हैं। इन्हें हमें अच्छे से मिला लेना है। अब हमें इसमें डालना है 1 टेबलस्पून या स्वाद अनुसार नमक। नमक को भी हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डाल लेते हैं पानी। मैंने यहाँ पर यूज़ किया है 8 कप पानी, यानी कि जितना हमने चावल और दाल लिया था उससे हम 4 गुना इसमें पानी यूज़ करेंगे।
अब हम कुकर का ढक्कन लगा देते हैं और इसे एक सीटी आने तक अच्छे से पकाएंगे। एक सीटी आने पर गैस का फ्लेम बंद कर दें। इससे ज़्यादा सीटी आने पर khichdi ज़्यादा गल जाएगी। एक सीटी आने के बाद मैंने इसे ठंडा किया और फिर कुकर का ढक्कन खोला। आप देख सकते हैं हमारी khichdi बनकर तैयार है। मैं आपको इसे उठाकर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं khichdi कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है। अब हम इसके लिए तड़का बना लेते हैं। तड़का बनाने के लिए एक पैन में मैंने डाला है 1 टेबलस्पून घी। इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। डालेंगे 1 टीस्पून जीरा, सूखी हुई लाल मिर्च और फिर डालेंगे थोड़ी सी राई के दाने। इन्हें अच्छे से चटकने देंगे। आप देख सकते हैं हमारा तड़का बनकर तैयार है। इस khichdi को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया था और इसके ऊपर ये तड़का हम लगा देंगे। फिर मैं इसे गार्निश करने के लिए इसमें थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दूंगी और अब आप इसे सर्व कर सकते हैं। ये थी मेरी आज की रेसिपी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे भी क्लिक करें। अगली बार मैं एक नई रेसिपी लेकर आऊँगी। तब तक के लिए बाय एंड thank you.